आप सभी का स्वागत है। मैं सुनील कुमार गुप्ता स्वागत करता हूं the coach defence academy के daily newspaper analysis और MCQ DOSSIER-16 के इस प्यारे से सेशन में। आप लोग सबसे पहले इस सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए इस सेशन को, ताकि वो लोग भी इस सेशन का भरपूर फायदा उठा सकें। तो आप सब आइए और बताइए जीवन में क्या चल रहा है, प्रिपरेशन कैसी चल रही है। आज के इस सेशन में मैं आपको बता दूं कि हम करेंगे अपने इस न्यूज़पेपर, आज के न्यूज़पेपर का एनालिसिस और साथ ही साथ में कुछ एमसीक्यूज भी लेके आएंगे आपके लिए बेहतरीन वाले। आप लोग बने रहिएगा साथ में और पूरे सेशन को जरूर देखिएगा, क्योंकि ये सभी डिफेंस एग्जाम के लिए बेहतरीन सेशन होता है। डेली जो लोग हैं क्लास को कर रहे हैं उनको पता होगा इस सेशन का महत्व, और इस सेशन का महत्व इसमें यह है कि डेली अगर आप कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर आपके एग्जाम के लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाला है। मैं बढ़िया हूं, आप लोग कैसे हैं? चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले राम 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 देव कैसे हैं? और रेगुलर स्टूडेंट्स को बहुत फायदा होने वाला है और जो नए बच्चे आए उनको भी तो फायदा होगा ही होगा। आज 29 नवंबर है और इस 29 नवंबर को जो हमने, अ, अ, क्लासेस लेनी है उसके न्यूज़पेपर पहले सेक्शन की ओर तक चलते हैं। daily newspaper analysis के अंदर भाई और कौन रेगुलर है? देव रेगुलर है, वी के दास जी रेगुलर हैं, और यहां पर जो भी रेगुलर रहेंगे उनको बहुत फायदा होगा। सिलेक्शन आप सोच लीजिए, मैं यहां पर न्यूज़पेपर एनालिसिस के साथ हफ्ते में मंडे से फ्राइडे 5 दिन आपका न्यूज़पेपर का सेक्शन लगा रहा हूं, यानी कि महीने में लगभग 22 दिन चल रहा है, 22 डेज, और हर दिन में मैं लगभग 10 क्वेश्चंस लेके आता हूं। महीने के लगभग 220 क्वेश्चन आपके तैयार हो रहे हैं। अगर हम इस, अ, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल देखें तो लगभग 1000 से 1200 क्वेश्चन का एक आपके पास बढ़िया बढ़िया ये तैयार हो जाएगा बेटा। ऑफलाइन वाले हैं कि नहीं है?
ऑफलाइन वाले बच्चों को कितना भी रिक्वेस्ट, कितना भी जो है बोलो और समझाओ कि भैया ये आपका भविष्य फ्यूचर बनाने के लिए हमने ये सेशन चलाया है, लेकिन उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। ऑफलाइन वाले बच्चे वो सब ये सोचते हैं कि भाई current affairs लास्ट में जाके दो दिनों में, चार दिनों में, दस दिनों में सब कर लेंगे। भाई होगा ही नहीं। Current affairs तो एकदम से बुखार की दवा की तरह से है, डेली डेली खानी पड़ेगी रेगुलर तौर पर, तब जाके आपका सिलेक्शन होगा। हाँ जी, अनंत करियर विल वाले हेमराज, ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली आज की खुश कर देने वाली खबर, जिस खबर का इंतजार पिछले 16-17 दिनों से भारत कर रहा था, 17 दिन से पूरा इंडिया इंतजार कर रहा था, आखिर में वो घड़ी आ ही गई है। वो घड़ी क्या है, ध्यान दीजिएगा। आपको पता है कि सिल्कयारा टनल कोलैप्स जो हुआ था, यानी कि सिल्कयारा टनल कोलैप्स जो हुआ था, उस टनल के अंदर में फंसे हुए सभी 41 मजदूरों को सुरक्षित निकाल लिया गया है। सभी मजदूरों को सुरक्षित निकाल लिया गया है। जान से बढ़कर कोई कीमत नहीं होती देव, याद रखिएगा। सभी सुरक्षित हैं मजदूर, इससे बड़ी कोई बात नहीं है। रेस्क्यू सक्सेसफुल, मिशन सक्सेसफुल, और सभी 41 मजदूरों को कल रात में निकाला जा सका। और ये 41 मजदूर कल उत्तरकाशी उत्तराखंड में जब निकल रहे थे तो मैंने देखा मजा ही आ गया भाई, हमारे गूजबम्स आ रहे थे। और उसमें जो रैट माइनर्स थे, जिन लोगों ने हाथों से अपने मतलब ड्रिलिंग और करके और उसको तोड़ के, चट्टान को तोड़ के, चीर के सीना रास्ता बनाया, उनके क्या ही कहने। उन सबको जिन लोगों ने इनके रेस्क्यू अभियान में हिस्सा लिया, सोच लीजिए ऐसी ऐसी मशीनें लगा दी गईं, उन सबको भी हमारी तरफ से सैल्यूट है और उन मजदूरों के जज्बे को भी हमारी तरफ से सैल्यूट है। हर दिन हम सोच रहे थे कि कैसे जीवन बीत रहा होगा उन मजदूरों को, लेकिन मजदूरों के चेहरे पर जब बाहर आए तो एक मजदूर का मैंने छोटा सा इंटरव्यू देखा, उसमें इन्होंने एक मजदूर ने कहा कि हमें कोई परेशानी नहीं थी और हम आ गए हैं बाहर, कोई किसी तरह का शिकवा नहीं, सब कुछ मतलब दिल गदगद हो गया यार। Rat hole miners in coordination with the army managed to manually dig through 55 meters of debris horizontally. 55 metre तक, ठीक है ना। दो बजे के बाद जो है चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी ने बता दिया था। पुष्कर सिंह धामी ने कंपेंसेशन, ये देखिए, देखिए अभी इन लोगों ने क्या बोला है, कंपेंसेशन एक लाख का नहीं है, ठीक है ना। Mister Dhami announced an initial compensation, ये कंपेंसेशन नहीं है। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं, आरंभिक कंपेंसेशन है, तुरंत उस समय तुरंत कंपेंसेशन दिया गया, बाकी तो इन मजदूरों को कुछ ना कुछ मिला जाएगा, कुछ दिया ही जाएगा, ठीक है ना। कंपनी उनको मेंटल जो प्रॉब्लम हुई है, ट्रॉमा हुआ है, उसका जरूर कुछ ना कुछ प्रोवाइड करेगी। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी और भारत सरकार के केंद्रीय मंत्री जनरल वी के सिंह भी वहां पर थे। अभी इन मजदूरों को जब ये निकाले गए हैं तो इनको 48 से 72 घंटे का रखा जाएगा ऑब्जर्वेशन में। और याद रखिए 41 मजदूर थे और 41 से ज्यादा एम्बुलेंसेज लगा के रखी गई थी। कितना बढ़िया व्यवस्था किया और सरकार ने। चलिए बहुत बहुत मुबारक हो। और ये जो है याद रखिएगा कि प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, सभी पूरे देश के लोग एक हो गए और पूरा देश इनके लिए प्रार्थनाएं कर रहा था। याद रखिएगा कोई भी ऐसा भारत का घर नहीं रहा होगा जो इनके लिए प्रार्थना ना कर रहा हो। पूरा देश प्रार्थना कर रहा था और पूरा देश चाहता था ये जल्दी से जल्दी ही रेस्क्यू हो जाएं, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली खबर की तरफ चलते हैं। इजराइल ने, इजराइल के बारे में ये बोला गया है कि भैया Israel will start its bombing of Gaza moving from north to south. जैसे ही हॉस्टेज सारे रिलीज हो जाएंगे, इजरायली डिप्लोमेट ने कहा है। लेकिन ये आपको पता है कि साउथ गाजा में शेल्टर वाले कहां पर जाएंगे, इनको जो है केवल इसने इजराइल ने कहा है कि सीज फायर का एंड होने का इंतजार है। सोमवार के बाद दो दिन का सीज फायर और हो गया था, तो मतलब सीज फायर का मतलब क्या होता है, युद्ध विराम। यानी कि इनके अनुसार जैसे ही वंस ये युद्ध विराम की समाप्ति हो जाती है, ठीक है ना, युद्ध विराम की समाप्ति हो जाती है, तो तुरंत यहां पर ये फिर से बॉम्बिंग स्टार्ट कर दिया जाएगा। और लगातार ये अच्छी न्यूज आई कि पिछले एक हफ्ते से यहां पर, अ, सीज फायर है और ऐसी कोई लड़ाई की परिस्थिति नहीं चल रही है और बहुत अच्छी बात है। याद रखिएगा जो इजराइल डिफेंस फोर्स के ऑपरेशंस ने, इन्होंने सिक्योरिटी बताया, ऑफिशियल ने बताया कि 100% of Hamas post overground in the northern Gaza have been cleared as Israel launches air strikes followed by a ground invasion. मतलब इन्होंने बताया है कि जो गाजा पट्टी थी, गाजा स्ट्रिप है, गाजा स्ट्रिप के उत्तरी एरिया में, ये नॉर्थ गाजा है और ये साउथ गाजा का एरिया है। नॉर्थ गाजा के एरिया में जो ग्राउंड के ऊपर जितनी भी इस तरह की, ठीक है ना, इन लोगों ने पूरा क्लियर कर दिया है। ऊपर जितने भी हमास के अड्डे थे सब समाप्त कर दिए हैं। अंडरग्राउंड का तो क्या ही कहना, वो लोग आपने सुना होगा टनल्स बना के रह रहे थे, सुरंगों से मिसाइल लॉन्च कर रहे थे। तो ये हमास आपको पता हो गया होगा, ये शब्द है ये हमास। हमास कहां का एक, अ, जो है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, ये आपको पता चल गया। चलिए आज की मुख्य खबरों में आप लोगों से रिलेटेड एक खबर लेके आया हूं। नेवी की अग्निवीर ट्रेनिंग जो है मुंबई में हॉस्टल में मृत पाई गई। एक ऐसी बात है, 20 साल की ये लड़की थी और ये आईएनएस हमला, यानी कि आईएनएस हमला, लगातार ऐसी खबरें विक्षिप्त कर दी हैं, परेशान करती हैं हमारे दिमाग को। The victim नाम है अपर्णा वी नायर, ये नाम है अपर्णा वी नायर। और अग्निवीर के सर्विस के दौरान याद रखिए, या फिर अग्निवीर के, अ, जो है, अ, मतलब किसी भी फेज में अगर आप मारे जाते हैं तो you are not entitled for regular service holders. जैसे रेगुलर सर्विस होल्डर्स को कुछ भी मिलता है उनको नहीं मिलेगा। याद रखिएगा इस लड़की ने क्या कर लिया है, ये हैंग कर लिया है। Ended her life by hanging on Monday, an official said on Tuesday. She was undergoing training at the INS Hamla in Malad. Malad में. Though the official, uh, found no note left behind by her, initial indications suggest personal reason may have driven her to resort to the drastic step. अब इस पर क्वेश्चन मार्क लगता है कि भाई अग्निवीर भर्ती, अग्निवीर भर्ती के दौरान जो स्टेजेस हैं जिसमें व्यक्ति के मेंटल स्टेटस को चेक किया जाता है, साइकोलॉजिकल टेस्ट जो होते हैं, उन पर क्वेश्चन मार्क लग रहा है, है ना, उन पर क्वेश्चन लग रहा है। भाई अग्निवीर का भर्ती होता है स्टेज वन में, आप रिटन एग्जाम लेते हैं, स्टेज टू में जो आपकी चेकिंग होती है उसमें क्यों नहीं आप अपने ऐसे कैंडिडेट को चेक कर पाते हैं उनकी मानसिक स्थिति कैसी है। मानसिक स्थिति को चेक करने के लिए जो आपके साइकोमेट्रिक टेस्ट होते हैं, साइको एनालिसिस टेस्ट होते हैं, उनको थोड़ा सा टफ करिए। ऐसे ही सॉलिड कैंडिडेट्स को ही चेक लिया जाए जो देश के लिए काम करें, अपने जान को इतनी इजीली ना दे दें। खुद की जान गंवाई, देश का एक रिसोर्स गया, पता नहीं कितना देश ने इस पर ट्रेनिंग करने पर खर्च किया था, वो भी खत्म। और दूसरी बात, परिवार, समाज, देश, इसके सामने क्या आपने, अगर अपने आप किसी भी व्यक्तिगत रीजन से भी आपने अगर हैंग किया है खुद को, तो आपने क्या एग्जाम्पल सेट किया है। देश की सेना का एक अग्निवीर जो है फौजी अपने लिए ये जीवन की बजाय मृत्यु को चुनता है। आपके अंदर मेंटल टफनेस है ही नहीं, ये आपको समझ में आना चाहिए। आप लोगों के लिए भी मेंटल टफनेस बहुत जरूरी है। देखिएगा, अब आपको एक चीज पता है कि COP 28 ये समिट यूएनएफ ट्रिपल सी का है, क्लाइमेट चेंज का समिट है, ये होने वाला है दुबई इंटरनेशनल एरिया में, अरेना में, और ये यूएई में है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में है, और यूएई में ये होस्ट है, ये प्रेजेंट मतलब होस्ट की शुरू होस्टिंग कर रहा है। अब इसमें जो बाइडन साहब ने कहा कि हम नहीं भाग लेंगे, Dubai prepare to host the twenty COP 28 climate talk as world leaders including US President Joe Biden signaled they would not be attending the negotiations that come during the ongoing Israel-Hamas war rolling the wider West Asia. The two-week meeting of international leaders aims to assess where the world stands when it comes to limiting emission of to slow global warming. तो ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है। अब यहां पर दुनिया के बहुत सारे लीडर्स अपनी अपनी व्यस्तताओं को बता रहे हैं कि हम यहां बिजी हैं, हम वहां बिजी हैं। अब राष्ट्रपति मतलब जो बाइडन साहब ने कहा कि हम इजराइल और हमास के बीच की जो परिस्थितियां हैं उसको स्टडी कर रहे हैं, और उस चीज में सबसे पहली बात एक्सपोज होने का डर है। एक्सपोज मतलब नेगेटिव मत लीजिएगा, मतलब अगर इस मीटिंग में आते हैं तो हो सकता है बहुत सारे लोग मिलेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन मार्क आएंगे, तो उस चक्कर में भी कुछ लोग जो है इस मीटिंग को क्या करते हैं, स्किप कर देते हैं। ऐसे ही वर्ल्ड के बहुत सारे लीडर्स ने अपनी अपनी व्यस्तताओं के चलते, लेकिन ये यार दुनिया की सबसे बड़ी समस्या है, जिस समस्या को हम कहते हैं क्लाइमेट चेंज की समस्या, जलवायु परिवर्तन की समस्या से निपटने के लिए हमें दुनिया को ये अपनी व्यस्तताओं को परे रखकर देखना पड़ेगा। बेटा आप लोग जल्दी से जल्दी लाइक शेयर कर दीजिएगा अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद है जो यहाँ पर आए हैं। बाकी तो हम क्या ही बताएं, आप लोगों की वजह से ही ये सेशन इतना बेहतरीन चल रहा है, लगातार आप आते रहते हैं। विशेष जाट कैसे हैं भाई? तो आप तो कल कर देते हैं सर, जब भी कोई भी और होता है तो अमेरिका ये। हाँ शिवम चौधरी, क्या बात है, आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, स्वागत है श्रीमान, राम राम। चलिए तो आ, ये आ, जो क्लाइमेट चेंज के लिए जो समिट हो रहा है ये वैश्विक व्यवस्था में एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप है, और इस इंपॉर्टेंट स्टेप से लेकर मैं आज बता रहा हूं कि हमारे पास दो तीन आर्टिकल्स भी हैं। मैं बढ़िया हूं विशेष, आपकी विशेष टिप्पणी मिल गई तो हम अच्छे ही होंगे, है ना। जीवन में आप बहुत आगे जाएं ये मेरी तमन्ना है, लेकिन आगे जाने से पहले आपको बहुत वर्क करना पड़ेगा, जिसको कहते हैं हार्ड वर्क। और जब हार्ड वर्क कर पाएंगे तभी आगे बढ़ेंगे भाई, है ना। कट्टर हिंदू, जय हिंद। तो ये याद रखिएगा। देखिएगा, जो बाइडन सीरिया के असद जो प्रमुख है, इजराइल के बेंजामिन नेतन्याहू भी शायद ही आए, है ना। बेटा हार्ड वर्क का विकल्प कुछ है ही नहीं। जीवन में बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो आपको बोलेंगे हार्ड वर्क की बजाय स्मार्ट वर्क करिए। आप लोग बताओ भाई, बताना, हार्ड वर्क करना चाहिए या स्मार्ट वर्क करना चाहिए? आप लोग बताइए, इज इट हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क? आपको जीवन में क्या करना है ये आप बताइए, हार्ड वर्क करना चाहिए या स्मार्ट वर्क?
सर अपना ऐप कौन सा है ऑनलाइन कोर्स के लिए कोच पर? अमित त्रिपाठी ऑफिस में बता दीजिए। <laughs> ऑफिस में पता कर लीजिए। वैसे खुद का ऐप तो होगा ही हो ऑफलाइन के साथ जो मिलता है, लेकिन ऑनलाइन करियर will app पर आना है। देखिएगा देखिएगा मैं आपको बता रहा हूं, हार्ड वर्क तो कभी छोड़ना नहीं है, स्मार्टनेस के साथ। हार्ड वर्क आपका स्मार्टनेस के साथ होना चाहिए, है ना, क्योंकि हार्ड वर्क का कोई मतलब ऑल्टरनेट है ही नहीं। बस थोड़ी सी स्मार्टनेस आनी चाहिए और फिर आराम से आप बेहतर रिजल्ट के लिए बढ़िया तैयारी कर पाएंगे। समझ में आया ना? चलिए आपको बता दूं कि जो कोप 28 का हमारा समिट होने जा रहा है, क्लियर है ना? यहां पर देखिएगा, ये है कोप 28 समिट के लिए बताया गया है कि अगले दिन कुछ दिनों में world leaders, industrialist, activist and indigenous peoples जो है यहां पर मिलने जा रहे हैं। कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज आपको पता होगा, मैंने पढ़ाया है। The annual affairs is to attempt an inch ahead on getting at least 190 countries, 190 देश आए आने की संभावना होनी चाहिए। यूनाइटेड नेशंस क्लाइमेट फ्रेमवर्क में जिन लोगों ने सिग्नेचर किया है ये, और इसमें ये है कि भैया 2015 के पेरिस एग्रीमेंट में ये बताया गया है कि भैया 2015 का पेरिस एग्रीमेंट कब हुआ था? कोप 21 के नाम से हुआ था, और इसमें जो है डेढ़ डिग्री से ज्यादा, ठीक है ना, 1.5 डिग्री से ज्यादा वैश्विक तापमान को बढ़ने ना दिया जाए। अब जो है, अब ये जो है दो डिग्री तक की बात हो रही है कि इस सदी के अंत तक दो डिग्री का टेम्परेचर का एम रखा जाए। तो इस तरह से हमें क्या करना पड़ेगा कि अपने एनुअल जो कार्बन एमिशन को कंट्रोल करना पड़ेगा, और वो कंट्रोल कितना होगा? एट परसेंट होगा, और वन पॉइंट टू परसेंट अभी बताया गया है हो रहा है, बढ़ रहा है, जबकि हमें आठ प्रतिशत क्या करना है, कार्बन एमिशन को घटाना है। देख लीजिएगा, कार्बन एमिशन को घटाना है, लेकिन अभी की स्थिति अगर कितनी देखें तो ये प्लस 1.2 परसेंट पर ईयर है। अब देखिए 1.2 परसेंट प्रति साल।
हाँ, एप्लीकेशन पर हिस्ट्री शुरू हो गई, दो क्लासेस भी हो गई, आज तीसरी क्लास होगी। तो यहां पर देखिए एमिशन बढ़ रहा है, तो बढ़ने का मतलब क्या है कि आप, आप सोच लीजिए कि हमारे वैश्विक व्यवस्था में, वैश्विक क्लाइमेट में, विश्व की अर्थ जो है जलवायु की व्यवस्था में क्या होगा। क्लियर है ना? तो ये एक जो है पूरा टॉपिक है, इसको पढ़िए और इसमें आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी जो आप जनरल डिस्कशन में यानी ग्रुप डिस्कशन में ये आप यूज कर सकते हैं पॉइंट्स को। और ये सब चीजें आप बोल देखो ना तो मतलब लोगों का सोच बदल जाएगा कि जलवायु परिवर्तन पर कभी बात हो रहा है और आपने बोल दिया कि विश्व की तापमान, हमारे क्लाइमेट एक्शन प्लान जो है 2015 का कोप 21 जो हुआ था, कोप 21 में 190 देशों ने एग्री किया है और ये कोप 21 पेरिस में हुआ था। पेरिस समझौता, इसमें यह बताया गया था कि अगले कुछ सालों में 1.5 डिग्री टेम्परेचर बढ़े, बढ़ने से उससे ज्यादा ना बढ़ने दिया जाए, और इस पूरी शताब्दी में 21वीं सदी में अगर तापमान धरती का बढ़ता है तो 2 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा ना बढ़े। और इसके लिए हमें क्या करना है, 8% जो है कार्बन एमिशन घटाना है, जबकि वर्तमान में 1.2% पर ईयर की दर से कार्बन का एमिशन बढ़ रहा है। तो ये सारी चीजें जो आपने पढ़ी, ये सब आप बोलेंगे अगर आप टेक्निकल, आप, आप आपसे बोला जाता है कि भाई कार्बन हमारे क्लाइमेट चेंज के लिए, ठीक है ना, क्लाइमेट चेंज के लिए जो अगर आप जीडी में बैठे हैं ग्रुप डिस्कशन में और वहां पर आपको कुछ नहीं आता है तो बोलेंगे climate change is the problem which world is facing and this is the major point of concern. तो ये सारी चीजें आप बोलोगे तो क्या ही मिलेगा जब तक आप कुछ फैक्ट, फिगर, कुछ पॉइंट्स नहीं डालोगे जिसके बारे में लोग सोचने पर मजबूर हो जाए कि भाई हाँ ये पढ़ रखा है। सबको नॉर्मल चीजें आती, थोड़ी सी चीजें आपको बेहतर करनी पड़ेंगी। क्लियर है ना? इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं नवरोज के दुबाश जो कि सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च के प्रोफेसर हैं, उन्होंने भी दुबई क्लाइमेट मीटिंग पर एक बहुत बढ़िया आर्टिकल लिखा। आज के आज के न्यूज़पेपर में देखिए, अगर आप अमर उजाला पढ़ोगे, अमर उजाला में ये सब चीजें नहीं दी रहती हैं। ये द हिंदू न्यूज़पेपर की बात है। इस द हिंदू न्यूज़पेपर में बहुत बेहतरीन अच्छी तरह की आ, आ, मतलब आ, दिया जाता है। अब इसमें बताया गया है दिसंबर नजदीक आ रहा है, कोप 28 यूएन का जो फ्रेमवर्क कन्वेंशन है क्लाइमेट चेंज का, ये दुबई में होने वाला है। और इसमें अभी हाल ही में जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई है, यूएन के समिट्स हुए हैं, तो क्या-क्या मुद्दे होने चाहिए, क्या-क्या दुनिया की आवाजें होनी चाहिए। अगर 2023 की देखें तो इन्होंने बताया है कि उत्तरी जो है अफ्रीका में, यूरोप में।
कनाडा में, हवाई में यहाँ पर आग लगने की घटनाएं, अब बहुत ज्यादा टेम्परेचर बढ़ गया है। इसके अलावा फ्लड आया इंडिया में, लीबिया में और हॉर्न ऑफ अफ्रीका में सूखा पड़ा है। सितंबर में साइंटिस्ट ने देखा कि भाई कितना लैंड एंड ओशन का टेम्परेचर बढ़ा है, एंटार्क्टिका की आइस घटती जा रही है और इसमें जो है अल नीनो इफेक्ट्स के कारण बहुत सारी चीजें हैं। तो इन्होंने जो मतलब चीजों को लाके इकट्ठा कर दिया है, तो वो जो है आप देख लीजिएगा, बहुत बेहतरीन ये एक आर्टिकल है। तो इस आर्टिकल को भी जरूर पढ़िएगा और इसको पढ़ने के बाद मजा आए। अगर आपको आर्टिकल पढ़ने में कहीं दिक्कत आए, जो इस तरह का आर्टिकल है, तो मैं आपको एक सहारा दे रहा हूं। आप आर्टिकल अगर नहीं पढ़ पाते हैं, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं, तो आप अपने मोबाइल में एक एप्लीकेशन होता है जिसको कहते हैं गूगल ट्रांसलेट, और गूगल ट्रांसलेट का जो एप्लीकेशन होता है उसमें हिंदी से इंग्लिश करिए और हिंदी से इंग्लिश में कैमरा मोड में चलिए और कैमरा मोड में चल के आप जिस भी तरह का जो है देखना चाहते हैं वहां पर इस तरह का एक लेके जाइए और उस पर जो है जैसे अनपैकिंग, मैंने यहां पर देखिएगा क्या किया है, अनपैकिंग पे कर दिया है और यहां पर फोटो लिया है और खोलना, अनपैक करना यहां पर। इसके अलावा अगर हम मीटिंग के ऊपर लेके आए हैं और हमने कर दिया मीटिंग, बैठक, तो ये सीधे सीधे, ठीक है ना, ये सीधे सीधे इसका हिंदी वर्जन पहुंचाता है। देखिएगा ये सीधे सीधे आपका इसका हिंदी वर्जन पहुंचाता है, आप देखेंगे मजा आएगा। जैसे जैसे दिसंबर आ रहा है वैसे वैसे जलवायु परिवर्तन को लेकर वैश्विक बातचीत की मात्रा और तीव्रता भी बढ़ रही है। दिसंबर की शुरुआत में जलवायु परिवर्तन पर पार्टियों का 28वां वार्षिक सम्मेलन फ्रेमवर्क कन्वर्जन दुबा में, दुबई में होगा, जबकि जलवायु परिवर्तन कूटनीति होनी है। तो इस तरह की सारी चीजें यहां पर आप चेक कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। अगर आपको मीडियम की कोई दिक्कत आती है तो वो उसको भी मैंने सॉल्व कर दिया है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि कोई मीडियम की समस्या आना चाहिए if you are preparing for any defence exams. चलिए अब आपको लेके चलते हैं आपके सबसे फेवरेट सेक्शन में, जिस फेवरेट सेक्शन का नाम है MCQ DOSSIER-16। मैंने बताया एप्लीकेशन है गूगल ट्रांसलेट, एप्लीकेशन का नाम है गूगल ट्रांसलेट। एंडी गुज्जर। चले MCQ DOSSIER पर आते हैं अगले। चले, what is the mascot of Khelo India para games? Para मतलब जानते ना, पैरा जो, जो है दिव्यांगों के लिए गेम होता है।
बहुत न्यूज में आया होगा सनातनी। खेलो इंडिया पैरा गेम्स का मैस्कट शुभंकर, याद रखेंगे शेरा, अर्जुन, उज्ज्वला या भीमा, तो याद रखिएगा इट्स उज्ज्वला। याद रखिए हाल ही में भारत के युवा और खेल मंत्रालयों के मंत्री जो है अनुराग सिंह ठाकुर जी ने नई दिल्ली में मैस्कट और लोगो एनेबल किया। तो ये देखिएगा उज्ज्वला एक स्पैरो है, एक स्पैरो है और यही ऑफिशियल मैस्कट है, याद रखेंगे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। यही है या गलत फोटो लगा दिया मैंने? उज्ज्वला मैस्कट, मुझे लग रहा है मैंने फोटो ही गलत लगा दिया है। योगी जी नहीं होने चाहिए, जल्दबाजी में। हाँ ये जो है मुझे लग रहा है गलत हो गया है, मैस्कट ये है, है ना, यही है, ये नहीं है भाई, ये खेलो इंडिया का है। खेलो इंडिया जो है पैरा गेम्स का नहीं है ये, ये खेलो इंडिया का है। वैसे आप देख लेना। चलिए, when is Constitution Day celebrated every year in India? Sir ji large hadron collider की डेज 10 अगस्त 10 सितंबर 2008 एलएचसी। मुझे बेटा देख लेंगे, I will see.
कई बार हो जाता है। खुश रहिए विनय। तो याद रखिए, ये तो आपको पता ही होगा, 26 नवंबर कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाया जाता है, क्योंकि 2015 में सरकार ने ये शुरू किया, संविधान दिवस मनाने की शुरुआत 2015 में हुई, क्योंकि इसी दिन 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान लागू हुआ था। Researchers have recently discovered a new plant species, a new plant species, uh, in which tiger reserve? शोधकर्ताओं ने हाल ही में किस टाइगर रिजर्व में एक नई पौधे की प्रजाति की खोज किया है? नई पौधे, कान्हा टाइगर, कलक्कड़ मुंदरथाई टाइगर रिजर्व या सरिस्का या मेला घाट? आंसर बताते रहेंगे। तो इसका आंसर है कलक्कड़ मुंदथराई टाइगर रिजर्व है, ठीक है ना, ये वेस्टर्न घाट्स में है और this is found in here. Which airline है recently launched AI chatbot to help customers in flight ticket booking? हाल ही में किस एयरलाइन ने ग्राहकों को फ्लाइट टिकट बुकिंग में सुविधा प्रदान करने के लिए एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला चैटबॉट जो है बनाया है, एक लॉन्च किया है एआई चैटबॉट? आंसर बताना है, इंडिगो, एयर इंडिया या विस्तारा ने या स्पाइस जेट ने? चले आंसर बताइए सर, ये क्या कैट एग्जाम NDA से भी मुश्किल है? कैट एग्जाम अलग अलग भाई, NDA का क्या है 400 सीट होती है, लेकिन कैट एग्जाम में ज्यादा सीटें होती हैं। अलग अलग लेवल है बेटा, दोनों की कैसे तुलना कर सकते हैं, है ना। बस सबसे मुश्किल गो इंडिगो ने, इंडिगो की पेरेंट कंपनी, इंडिगो की पेरेंट कंपनी क्या है, इंटर ग्लोब एविएशन लिमिटेड। इन्होंने एआई चैटबॉट सिक्स स्काई को लगाया है। अब ये चैटबॉट रहेगा कहीं पर भी कोई जब आप बुकिंग के लिए जाते हैं तो वहां पर फायदा आपको। इसका हेडक्वार्टर्स जो है ये गुरुग्राम में, गुरुग्राम में और कहां पर, हरियाणा में है, ठीक है ना। ए इंडिगो एयरलाइंस एशिया का largest open air annual trade fair Bali Yatra, Bali Yatra उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? एशिया का सबसे बड़ा open air annual trade fair, open air annual trade fair, Asia का सबसे बड़ा ओपन एयर वार्षिक व्यापार मेला का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? यूपी में, केरला में, तमिलनाडु में या उड़ीसा में? आपको पता होना चाहिए, उत्तर प्रदेश, केरला, तमिलनाडु या उड़ीसा।
चलिए इसका आंसर देखते हैं, इट्स उड़ीसा। बलि जत्रा भी कहते हैं, एशिया या बलि बाली यात्रा भी कहते हैं। ये आ, कटक में महानदी के किनारे पर होता है। तो याद रखिए ये फेस्टिवल है और ये 4 दिसंबर तक चलेगा, अगले महीने तक। कार्तिक पूर्णिमा से जैसे गंगा स्नान होता है वहां पर महानदी, ठीक है ना, धांसू टेस्ट चलता रहेगा बेटा। Which union minister launched the national outreach program on Anganwadi protocol, Anganwadi protocol for children with disabilities, यानी कि दिव्यांग बच्चों के लिए आंगनवाड़ी प्रोटोकॉल पर राष्ट्रीय आउटरीच कार्यक्रम किस केंद्रीय मंत्री ने शुरू किया है? अटक से कटक तक, very good. It's Rajnath Singh, Anurag Thakur या धर्मेंद्र प्रधान या स्मृति ईरानी। आपको आंसर बताना है। याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर है Smriti Irani, union women and child development minister Smriti Irani ने लॉन्च किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The Asian Development Bank approved US dollars 500 million loan to enhance tertiary health care and medical education. Tertiary health care और मेडिकल एजुकेशन के लिए किस राज्य में 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण का मंजूरी दिया है? महाराष्ट्र, एमपी, वेस्ट बंगाल, असम। यहां पर बिहार भी होना चाहिए ऑप्शन में, लेकिन आपको आंसर बताना है देव। चलिए ये है महाराष्ट्र में एशियन डेवलपमेंट बैंक। आपको बताना है एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहां पर है? आप लोग बताइए एडीबी का मुख्यालय कहां पर है? एडीबी का मुख्यालय कहां पर है? हेडक्वार्टर्स कहां पर है? तो आपको ये पता होना चाहिए मनीला में। मनीला कहां पर है? फिलीपींस में, साउथ ईस्ट एशियन कंट्री है, मनीला वहीं पर है। तो ये है। इसके अलावा देखिए, which public sector enterprise was awarded the best employer for policies in diversity and inclusion, यानी कि एसोचैम ने विविधता और समावेशन में नीतियों के लिए सर्वश्रेष्ठ एम्प्लॉयर का पुरस्कार किसको दिया है? हर साल ये दिया जाता है, अब वर्ष बीत रहे हैं तो इस तरह के पुरस्कार आते रहेंगे। SAIL, REC, ONGC, BEL.
विनय, आप सुबह कितने बजे वेकअप करते हैं? डिपेंड्स, दुख दर्द पीड़ा एहसास और बहुत सारी चीजें थी। जब वह संडे को वर्ल्ड कप हमने हारे थे पिछले संडे को, तो Monday Tuesday Wednesday, last Monday Tuesday Wednesday पांच बजे ही उठ जा रहा था। अभी तो फिर सिक्स थर्टी, छः बजे, साढ़े छः बजे ऐसे ही उठते हैं। डिपेंड करता है कब क्या जरूरी है, ठीक है ना। तो यहां पर देखिए आंसर है R E C limited. R E C limited rural electrification corporation है, यानी कि ग्रामीण क्षेत्र के पावर के यानी इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए है, और ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर्स का है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन है, who is the first recipient of Manohar Parrikar Yuva scientist award. भाई आप इसको नोट करके रख लो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में आ सकता है। पंच तारा सर्टिफाइड प्रश्न है। अगर आपको मेरी ये सेशन अच्छा लग रहा है भाई, लगातार लाइक करते रहिए। डॉक्टर प्रिया गुप्ता, कल्पना कलहस्ती, डॉक्टर माधवराज एस या ऋतु करिधाई करिधाल, बताइए। वेरी गुड वेरी गुड। हाँ जी भाई, आपने मेरे मॉर्निंग में वेकअप कॉल के बारे में क्यों पूछा था, जान सकता हूं मैं? देखिएगा आंसर है, आंसर है डॉक्टर माधवराज एस। ये है कहां के? You are Rao satellite centre for ISRO इसकी है। और इनको मनोहर पारिकर, मनोहर पारिकर कहां के थे? गोवा के मुख्यमंत्री थे। भारत के जो ये रक्षा मंत्री भी बहुत सारे दिन थे, थे, कई सारे मंत्रालयों को संभाला उन्होंने। तो ये याद रखिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए पांच लाख रुपए कैश प्राइज, जो कि हाईएस्ट कैश प्राइज कैश में है, तो ये दिया गया है इनको। और ये अवार्ड गोवा सरकार ने शुरू किया है। Which is the Cambridge Dictionary's word of the year for 2023? याद रखिए कैम्ब्रिज डिक्शनरी में सबसे ज्यादा प्रभावित किया जिस शब्द ने 2023 में, ठीक है ना। क्यों लेट उठते हैं? एक विद्यार्थी को तो अर्ली वेकअप करना चाहिए, सुबह जल्दी उठना चाहिए। डिप्रेशन, बैकफायर, मैनिपुलेट, हलुसिनेट। याद रखिए कैम्ब्रिज डिक्शनरी के अंतर्गत इस शब्द पर ज्यादा चर्चा रही है, इसको आपको बताना है। डिप्रेशन, बैकफायर, मैनिपुलेट करना या हेलुसिनेट, ये चार शब्द हैं।
वेरी गुड। आप लोगों का जीवन आपके अपने खुद के कार्यों से, आपके खुद के चीजों से डिसाइड होता है। आपने देखा होगा विश्व कप क्रिकेट प्रतियोगिता से पहले बहुत सारे क्रिकेट पंडितों ने, कितने सारे लोग थे जो है एस्ट्रोलॉजर्स ने भारत के जीत की भविष्यवाणी कर दी थी। लेकिन भारत की जीत की भविष्यवाणी से कुछ नहीं होता है, भारत की टीम को भी खेलना पड़ता है। तो भारत की टीम ने जब तक अच्छा नहीं खेला तो नहीं हुआ कुछ। तो इसलिए आपको अपने बजे साढ़े दस बजे सोना और पांच बजे उठना ऐसा भी नहीं है। आप बारह बजे सो के ग्यारह बारह बजे सो के चार पांच बजे उठिए, दिन में आधे एक घंटे की कभी रेस्ट ले लीजिए। चलिए, तो आंसर है हेलुसिनेट। हेलुसिनेट करना। तो कैम्ब्रिज डिक्शनरी की टीम ने इसको word of the year choose किया है और इसका मतलब होता है कि भाई hurt why people are talking about AI. Clear है ना? एआई, जीपीटी और जो भी है इन सब के बारे में इसका है। उसके बाद आप देख लीजिए ऑफलाइन में the coach defence academy का कोई रोक टोक नहीं, कोई भी मतलब पूरे भारत में डिफेंस की एक ही सोच है, the coach. तो आप लोग ऑफलाइन में आइए, NDA, CDS, air force, navy सभी कोर्सेज यहां पर चलते हैं। दिए गए नंबरों पर आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दिया गया है एयरफोर्स वाई का बैच, एयरफोर्स एक्स का बैच, सबका बैच लाइव आ चुका है। एयरफोर्स वाई में जीके की क्लासेस मैं ही लूंगा और बाकी वाई एक्स में तो जरूरत ही नहीं है। जीएस की, मैथ्स, फिजिक्स, इंग्लिश बेहतरीन टीचर्स की सीरीज है। आप रिजल्ट ओरिएंटेड अप्रोच के साथ लाइव क्लासेस, इसमें लाइव और वीओडी दोनों ही मिलेगा, वो सब भी होगा। यहां पर अगर हम बात करते हैं एसएसआर कोस्ट गार्ड के लिए भी कोर्स आ रहा है और एक्स वाई के लिए सब कंबाइंड एनहांस्ड कोर्स है। आप तैयारी करिए, आपके साथ हम हमेशा रहेंगे, ठीक है ना। किसी भी तरह की दिक्कत हो, परेशानी हो तो बताइएगा। आप लोगों के भविष्य के लिए हम हैं और ये शेरशाह बैच चल ही रहा है। आपको बताएं यूपीएससी NDA 1 2024 के लिए आप ज्वाइन करें, आपका स्वागत है। और आज के लिए फिलहाल हम आपसे अलविदा चाहते हैं। आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय हिंदुस्तान की सेना।